Hello friends, welcome to Soulful Kitchen. कल मैंने आपको puran बनाना बताया था कि हमारे यहाँ महाराष्ट्र में किस तरीके से puran बनाया जाता है और आज मैं आपको बता रही हूँ कि ये जो पूरन पोली मैंने बनाई है ये किस तरह से बनाई जाती है और इसका आटा कैसे लगाते हैं। तो ये देखिए, पूरन पोली जो बनती है वो इस तरह से एकदम सॉफ्ट बननी चाहिए और उसके अंदर puran ऐसा एकदम बढ़िया भरा हुआ होना चाहिए, तो भी इस पूरन पोली का मज़ा आता है। और ये एकदम शानदार और बहुत ही लाजवाब पूरन पोली बनी है। तो इसको बनाने के लिए कुछ छोटी-मोटी बातों का ध्यान रखना होता है। मैं आपको सैंपल करके सिर्फ दो लोगों के हिसाब से चार पूड़ी के लिए बता रही हूँ। तो इसमें आटा जो हम ले रहे हैं वो गेहूं का सादा आटा है, वो मैंने आधा कप लिया है और आधा कप मैदा, मतलब आप जितना भी आटा लेंगे उतना ही सेम क्वांटिटी में मैदा ले लीजिए। और करीब एक चम्मच भर के तेल या फिर घी का मोयन लगाइए। मोयन घी का लगाते हैं तो उसमें थोड़ा खस्तापन ज़्यादा आता है। और साथ में ही थोड़ा सा नमक डालेंगे, एक चुटकी भर नमक करीब आप समझ लीजिए, या फिर जैसे मैंने तो यहाँ पे आधा कटोरी लिया है मैदा, आधा कटोरी आटा, तो इसीलिए वन फोर्थ टी टीस्पून सॉल्ट डाला है। आप एक हल्का सा सॉल्टीनेस आने के हिसाब से नमक डालिए और उसको पहले से अच्छे से सब चीज़ों को मिक्स कर लीजिए और उसके बाद में फिर पानी से इस आटे को गूंदना है। गूंदने के लिए पानी का अंदाज़ एक ऐसा होता है कि जितना टोटल जितना आटा आपके पास है उसका करीब करीब आधा पानी लगता है। तो आधा आधा कप मिला कर के एक कप करीब ये आटा हो गया दोनों। तो इसमें आधा कप के हिसाब से हम पानी ले रहे हैं और इसे नरम रखना है, मतलब रोटी का आटा जितना पतला होता है उतना पतला, या उससे भी पतला अगर आप बेल सके और संभाल सकें तो उससे भी पतला रखिए, क्योंकि स्टफ़ किए हुए पराठे में एक ख़ास बात ये होती है कि हमारा जो स्टफिंग है, जैसे हम इसमें puran भरेंगे तो puran जितना पतला रखा है हमने उससे आटा थोड़ा सा पतला और ज़्यादा पतला ही रहना चाहिए, तो वो हमेशा बेलने में आसान होता है और अंदर का स्टफिंग भी बाहर नहीं आता। इस वजह से पूरन पोली का जो आटा है उसे बहुत ही ज़्यादा पतला बनाया जाता है और जैसे आपकी प्रैक्टिस होती जाती है धीरे-धीरे वैसे आप और ज़्यादा पतला आटा हैंडल कर सकते हो। तो अभी ये इस कंसिस्टेंसी में कर लेना। और ये देखिए आधे से थोड़ा कम ही पानी लगा है और अभी करीब ये 10 से 15 मिनट तक इसको सेटल होने दिया हमने। उसके बाद में अब हमें थोड़ा सा तेल लगा के और इसे वापस एक बार गूंद लेना है।
हमें पता है कि आटे को जब हम सेट करने के लिए छोड़ देते हैं तब उसका ग्लूटेन रिलीज़ होने से आटा स्मूथ हो जाता है और उसका जो भी हम फिर रोटी या पराठा बनाते हैं वो काफ़ी अच्छा बनता है। तो इस तरह से थोड़ा हाथों को तेल लगा करके और इसे एकदम नरम गूंद लेना है। जब आप इसे रख देंगे तो ये थोड़ा सा पहले से और ज़्यादा पतला होता है। तो इस तरह से तैयार हो जाएगा हमारा आटा। और आपका पराठे की साइज़ पे है, आप जैसे पूरन पोली अगर छोटी-छोटी साइज़ की बनाएंगे तो छः, पाँच या छः पूरन पोली आप इसमें आराम से बना सकते हैं। पर जनरली पूरन पोली का साइज़ भी बड़ा रखा जाता है और काफ़ी उससे खाने का तरीका भी होता है। उसमें जब आप गरम-गरम उसे लेते हैं खाने के लिए तब उसके ऊपर घी डालना चाहिए। तो देखिए अभी हमारा ये आटा रेडी हो गया है और अब इस तरह से हमें एक जितने हमें रोटी का लेना है लेते हैं उतना ही गोला लिया है और इसे हम थोड़ा सा हल्का पहले फ्लैट करेंगे। इस तरह से थोड़ा सा बेल लेंगे, आ, क्योंकि कुछ लोग होते हैं आ, जिनकी ज़्यादा हैबिट नहीं होती ज़्यादातर इस तरह से स्टफिंग करके बनाने की, तो उनके लिए एक बार वापस हम बता देते हैं कि स्टफिंग कैसे की जाती है। और आपने जितना आटा लिया है और उससे उतना ही या उससे थोड़ा ज़्यादा puran लीजिए। ये puran का स्टफिंग काफ़ी अच्छा होना चाहिए इसमें। तो देखिए ये puran हमारा इतना अच्छा बना हुआ है, बिल्कुल चिपचिपा भी नहीं है और हार्ड भी नहीं हुआ है। इसकी रेसिपी हमारी इससे पहले वाले वीडियो में है, या आप आई बटन पे क्लिक करके आने वाले लिंक से भी इसकी रेसिपी देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको इसकी रेसिपी मिल जाएगी। तो इस तरीके से धीरे-धीरे करके हमें इसको पूरा कवर कर देना है। एक्स्ट्रा आटा ऊपर से हटा लेंगे और उसके बाद में थोड़ा सा इसे सूखा आटा लगाएंगे और हल्का सा टैप करके इसे हम ऐसे थपकी दे करके और इसे थोड़ा सा उसका जो मिश्रण है अंदर वो थोड़ा फैला देते हैं। इस तरह से क्या होता है कि जो स्टफिंग है वो सब तरफ एक, एक जैसी एक समान फैलती है। और अब हल्के हाथ से इसे बेलना है। मैंने फिर भी आपको बहुत ज़्यादा पतले आटे पे नहीं बताया है, नहीं तो आ, लोग इससे भी ज़्यादा पतले आटे में जो ट्रेडिशनली बिल्कुल बनाने वाली लेडीज़ होती हैं वो बहुत ही ज़्यादा पतले आटे में पूरन पोली बनाती हैं। तो आप इस तरह से बना के ट्राई कीजिए। देखिए इसमें अच्छे से puran फैला हुआ है। अब हमें इसे सेक लेना है, जैसे हम नॉर्मली पराठे सेकते हैं उस तरीके से। तो एक साइड थोड़ा सा होने के बाद में इसे पलटेंगे और फिर दूसरी साइड पकने देंगे अच्छे से। और इसे सेकने के लिए भी अच्छे वाले घी का यूज़ करिए, प्योर घी।
कि puran का टेस्ट और बहुत अच्छा उभर के आता है। और इस तरीके से पलट पलट के हम इसे अच्छे से सेक लेंगे। जब हम घी यूज़ करते हैं तो उसमें ऐसा धुआं उठता है। यहाँ पे अच्छे से ऐसे सेक लेने के बाद में और इसे पॉसिबली गरम-गरम ही सर्व कीजिए, बहुत अच्छा लगता है। और उसके ऊपर से घी डाल करके आप इसे सर्व कर सकते हैं। और जिन्होंने हमारा चैनल Subscribe किया हुआ है उन सभी को बिल्कुल दिल से थैंक यू, क्योंकि उनकी वजह से हमारा चैनल काफ़ी अच्छा ग्रो कर रहा है और हमें काफ़ी अच्छा मोटिवेशन मिल रहा है। तो प्लीज़ Subscribe करने के साथ साथ नोटिफिकेशन ज़रूर से ऑन रखिए, सो दैट आपको नोटिफिकेशंस मिलेगा जब भी नया वीडियो आएगा तो। और कमेंट करना मत भूलिए और प्लीज़ शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में। और मुझे अगर आपको कुछ वीडियो में प्रॉब्लम लगती है तो प्लीज़ आप मुझे वो भी बता सकते हैं। सो, मेरा नाम प्रीति है और ये Soulful Kitchen में आपका फिर से स्वागत रहेगा। So thank you and welcome back for watching our videos.